गाजम युद्ध के बीच यमन का हूती इसराइल और अमेरिका को जटके पे जटके दे रहा है। इन इलाकों से सीधे इसराइल पर हमले भी कर रहा है। इस हमले की जानकारी दी। हूती का कहना है कि उसने अमेरिके ड्रोन को जमीन से हवा में वार करने वाली एक स्वदेशी मिसाइल से मार गिराया। आपको बताते कि अमारिका का यह साथवा MQ-9 रेपर ड्रोन है जिसे हूती ने गाजा में युद्ध शुरू होने के बाद मार गिराया है। हूती ने खुद इस हमले का एक वीडियो फुटेज भी जारी किया है। अाज आपक में तुमारा है। अप्रतुत कisko पडहिक दाराइत है वान you current Pacific आष्वडाव कर श्यास्वा़ मुडն değildis Arawasi अमेरिके ट्रोन के अलावा हूती ने एडन की खाड़ी में ग्रोटोन जहाज पर कई बैलिस्टिक मिसाइले फायर की हैं। हूती का कहना है कि इस जहाज की कंपनी ने हूती द्वारा कबजे वाले फिलिस्टिनी रूट पर लगाए गए प्रतिबंद का उलंधन किया है। इसलिए इस जहाज पर हमला किया गया। वहीं दूसरी तरफ अमेरिका की अगुवाई में बने जॉइंट मैरिटाइम इन्फॉमेशन सेंटर यानि जे एम आईसी ने भी इस हमली के पुष्टी की है। जे एम आईसी का कहना है कि लाइबेरिया जुंडे वाले कंटेनर जहाज पर एडेन से करीब 225 किलो मीटर की दूरी पर दक्षिर पश्चिम में एक मिसाइल हमला हुआ है। हमले में जहाज को मामूली नुकसान हुआ। माई 2024 को अलबाइदा प्रांथ के उपर जमीन से हवा मिवार करने वाली एक मिसाइल से MQ-9 जून को उड़ा दिया था। और इसे पहले 8 माई 2024 को मारे प्रांथ के उपर इस जून को गिराया गया था। और 24 माई 2024 को भी हूती ने साना में इस जून को गिराने का दावा किया था। और इसे पहले 25 अपरेल 2024 को हूती ने सादा प्रांथ में सिमारने का दावा किया था। इसे पहले 19 फर्वरी 2024 को हूती ने अलहुदियदा प्रांथ में MQ-9 को गिराया था। MQ-9 रिपर डून की ताकत कीमत 1.68 करूट डॉलर है। अधिक उचाई पर उडान भर सकता है। GBU-12 पाफवे 2nd laser guided bomb, GBU-38 joint direct attack ले जाने में सक्षम है। और सबसे अहम बात यह है कि डून 1850 किरो मीटर तक की operational range रखता है। साथ ही ये लगातार 27 घंटे हवा में उडान भर सकता है। और यही वज़ा है कि हूती द्वारा अमेरिका के साथ पे डून को मार गिराना अमेरिका के लिए एक बड़ा जटका है। कि क की बड़ा है।